काशी में शिव, सक्ते और सुनवाई इसी पर जोरदार चर्चा हो रही है इस चर्चा के केंद्र में वो सर्वे रिपोर्ट जो रहस्यों से भारी हुई है और इसमें एक रहस्य जो है वो त्रिशूल को लेकर भी है सर्वे रिपोर्ट में दरसल साथ त्रिशूल देखे जाने का जिक्र है तो आप भी देखिए जरा ये साथ त्रिशूल का रहसे है क्या सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक सर्वे टीम को सबसे पहले 14 मई को मस्जिद में त्रिशूल की कलाकृती दिखी थी रिपोर्ट में लिखा गया है कि पश्मी दिवार पर हाथी की सूड कील तूटी हुई कलाकृती और दिवार के पत्थरों पर स्वास्तिक तृशूल और पान के चिन और उसकी कलाकृतियां बहुत अधिक भाग में खुदी हुई है पहले दिन मस्जिद परिसर में ज़्यादतर तैखानों के अंदर ही सर्वे कराए गए थी दूसरे दिन यानि 15 मई को मस्जिद के गुमबंदों के अंदर जाकर टीम ने सर्वे किया था यहां शुरुवात में सर्वे के दौरान टीम को पत्थर पर फूल, पती, कमल के फूल की कलाकृति और मंत्र लिखे हुए दिखें 15 मई को गुमबत के सर्वे के बाद मुस्लिम पक्ष की सहमती से सर्वे टीम मस्जिद के अंदर गई रिपोर्ट के मुताबिक मस्जिद की दिवार पर स्विच बोर्ट के नीचे दूसरी बाद त्रिशूल की आकरिती दिखें त्रिशूल की ये आकरिती पत्थर पर खुदी हुई है इसी के बगल में स्वास्तिक का निशान भी दिखाए दिये इसके बाद आगे घुमते हुए सर्वे की टीम जब इमाम के बैठने वाली जगा पर पहुची तो वहाँ इमाम के बैठने वाली जगा से थोड़ा उपर ताक में त्रिशूल के खुदे हुए निशान मिले इसकी वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी कराई गई यही पास में पश्चिमी दिवार के कोने में एक और स्विचबोर दिखा जिसके अगल बगल त्रिशूल की कई आकरतियां दिखाई दी इसके अगल बगल पेंट किया हुआ था हलाकि मुस्लिम पक्ष हिंदू पक्ष के त्रिशूल के निशान वाले दावे को गलत करार दे रहा है रिपोर्ट में मिली जानकारी के मताबिक जो बात अब तक समझ में आ रही है उसके मताबिक महजित की दीवारों पर जगा जगा त्रिशूल की आकरति दीख रही है रिपोर्ट के मताबिक एक ही जगा पर आसपास में ही तीन त्रिशूल देखे गए परवेश दौर के आगे पूरी दिशा के दीवार पर करीब 20 फिट उपर पांचवा त्रिशूल का निशान दिखा इसके ठीक आगे करीब 7 फिट की उचाई पर 6 त्रिशूल नजर आया बड़ी बुख्य गुंबत के दाहिनी तरफ ताखा के अंदर भी त्रिशूल खुदा हुआ मिला तो सर्वे रिपोर्ट सामने आने के बाद क्या लगता है आपको ग्यानवापी आखर क्या है ये वो सवाल है जो सी वोटर अपने सर्वे में लोगों के बीच लेकर गया और जवाब देखें 57 फिसदी लोगों को लगता है कि ये मंदिर है 23 फिसदी इसे मस्जित मानते हैं और 20 की सदी ते नहीं कर पा रहे कि आखरकार ये क्या है मंदिर या मस्जित हाला कि फैसला अभी कोट से होना बाकी है और उससे पहले सुप्रम कोट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि निचली अदालत काशी में ही काशी के मामले की सुनवाई करे झालत करें अभी कर दो कर दो कि तरफ झालत काशी क्या है